हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल makan nirman में। क्या आपने सोचा है कि नींव को भूमि से नीचे ही क्यों बनाया जाता है? तो आइए आज हम इस वीडियो में जानते हैं कि नींव को भूमि से नीचे ही क्यों बनाते हैं। उसके हमारे मुख्य तीन कारण हैं। पहला पॉइंट है संरचना के लिए प्राकृतिक स्थान प्राप्त करने के लिए। इससे मतलब होता है कि जहाँ पर भी हम नींव बना रहे हैं, अगर हम नींव को डायरेक्ट सरफेस पर रख देते हैं और वहाँ हमारी ग्राउंड सरफेस जो है वहाँ की मिट्टी कमज़ोर है या स्टेबल नहीं है, तो हमारी संरचना क्या हो सकती है, गिर सकती है या डिसमेंटल हो सकती है। <clears throat> जिसके लिए हमें हार्ड स्टेटा चाहिए पड़ता है। इस कारण से हम कुछ गहराई करके और हार्ड स्टेटा प्रोवाइड करवाते हैं, इसलिए हम भूमि के नीचे नींव को रखते हैं। <clears throat> दूसरा पॉइंट है हमारा वायुमंडलीय गतिविधियाँ। वायुमंडलीय गतिविधियों में इस एटमॉस्फेरिक एक्टिविटीज़। अब एटमॉस्फेरिक एक्टिविटीज़ क्या होती है? जैसे मान लीजिए अगर हम अपनी नींव को सतह पर रख देते हैं ग्राउंड सरफेस के ऊपर, तो हमारे एनवायरनमेंट में कई सारे ऐसे रसायन हैं जो इसको इफ़ेक्ट कर सकते हैं, या रेन के कारण ये इफ़ेक्ट हो सकती है। इसमें कई सारे रसायन पड़ेंगे जिसके कारण हमारी नींव भी डिसमेंटल हो सकती है और भविष्य में ख़राब होगी, जो हमारे लिए आगे चल के संरचना को डिसमेंटल कर सकती है। इससे बचने के लिए भी हम नींव को भूमि के नीचे कर देते हैं, जिससे आपकी सुरक्षा बनी रहती है नींव की और आपका स्ट्रक्चर स्टेबल रहता है। तीसरा पॉइंट है हमारा हवा के कारण ओवरटर्निंग मूवमेंट। अब हवा के कारण ओवरटर्निंग मूवमेंट कैसा? मान लीजिए हमने अपनी सरफेस जो नींव है वो सरफेस पे बना दी, ग्राउंड सरफेस पे, सारे स्ट्रक्चर बीम कॉलम पूरा हमने अपना स्ट्रक्चर तैयार कर दिया। जो विंड प्रेशर कहलाता है, अगर हमारा तूफान आता है जो कि बिल्डिंग पर एक्टिवेट होता है, और जब बिल्डिंग पर एक्टिवेट होगा तो हमारी जो नींव सरफेस पर बनी हुई है वो ओवरटर्निंग होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अगर ये हमारी बिल्ड फाउंडेशन ओवरटर्निंग होता है या टर्न लेता है और प्रेशर ज़्यादा है, तो फिर हमारी बिल्डिंग को बिल्डिंग को गिरने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं और जिस कारण से हमारा स्ट्रक्चर भी फेल हो जाता है। इसीलिए नींव को भूमि से नीचे बनाया जाता है। इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। धन्यवाद।